Hello everyone, welcome back to my channel. मैं अपना व्लॉग शेयर कर रही हूँ Andaman ट्रिप का। हम लोग सीधा दिल्ली से गए थे portblair, फिर वहाँ पे जाके हम अपने एयरपोर्ट से सीधा होटल गए, वहाँ पे चेंज किया, फ्रेश हुए। हमें काफ़ी टाइम हो गया था, शाम के छः बज गए थे, तो हम फिर सीधा गए थे cellular jail. वहाँ पे क्लोजिंग हो जाती है चार बजे, फिर से सिर्फ नाइट शो चलता है। फिर हम लोगों ने नाइट शो देखा था। हम गए थे फिर दिन में, नेक्स्ट डे सुबह मॉर्निंग गए थे देखने के लिए। सो, अगर आपको मेरा व्लॉग अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। सो गाइज़, हम लोग पहुंच चुके हैं portblair. सीधा हम चलते हैं cellular jail. ये है इसका एंट्रेंस। अब आपको दिखाती हूँ इसकी कलरफुल इमेज। ये है इसकी, जहाँ पे हम खड़े हैं, ये वीर सावरकर पार्क है। अभी मैं आपको दिखाऊंगी। वीर सावरकर जी इसी जेल में रहे थे और वीर सावरकर के भाई भी इसी जेल में थे, जिन्हें दो साल तक ये पता भी नहीं था कि तुम्हारे भाई इसी जेल में हैं, क्योंकि अंग्रेज़ पहले काफ़ी क्रूर हुआ करते थे ना, उन्होंने सज़ा दी थी। ये बाहर से इतना अच्छा व्यू आ रहा था ना, मन कर रहा था बस देखे जाओ देखे जाओ। ये अंदर शो चल रहा था एक्चुअली हमसे पहले भी। ये स्टैचू है वीर सावरकर, भानु प्रताप और भी काफ़ी सारे लोगों के स्टैचू हैं बाहर यहाँ पे। यह है इसका नाइट व्यू अंदर से है, जब हम लोग अंदर चले गए थे नाइट शो के जस्ट पहले का। यह है मार्केट वहाँ का। हम कुछ खाने निकले थे तो हमने एक पिक ले ली थी। ये फिर हम नेक्स्ट डे मॉर्निंग गए थे तब की पिक है, जेल की एंट्रेंस की बाहर से। काफ़ी अच्छी लगती है देखने में, बट अब इसका रिनोवेशन स्टार्ट हो गया है क्योंकि ये काफ़ी पुरानी हो गई थी, काही वाही सी लग गई थी इस पर। ये अंदर जैसे ही घुसेंगे आप म्यूज़ियम दिखेगा, वहाँ पे कुछ पुरानी चीज़ें भी रखी हुई हैं, जो ताले यूज़ होते थे पहले, टोपियाँ हैं ये जो वो लोग पहनते थे कैदी वहाँ पे। ये ताले वहाँ पे यूज़ हुआ करते थे जेल में उस टाइम पे। ये लो जलती रहती है वहाँ पे, जब हम रात में गए थे तब भी जल रही थी और हम अगले दिन गए तब भी जल रही थी। ये सामने चौक है जिस पे खड़े बैठकर उन शो दिखाते हैं रात में। ये कुछ फांसी देने के पहले प्रक्रिया की जाती थी, उसका उसकी जगह इस जगह है, यहाँ पे कुछ करवाते थे। ये फांसी वाला वो एंट्रेंस ये है जहाँ पे फांसी लगती थी, तीन लोगों को एक साथ फांसी लगती थी यहाँ पे। ये इसका बेसमेंट नीचे जहाँ पे लटका दिया जाता था और बाहर समुद्र में फेंक देते थे यहाँ से उन लोगों को। ये जो तेल निकलवाते थे वहाँ पे कैदियों से, ये वो है।
ये इसका अंदर का ही व्यू है, ये सेल का बैक साइड है। ये एक्चुअल में ऐसी है जैसी वो ऊपर से नज़र आ रही है, काई सी लग गई है, बट अब इसको रिनोवेट कर रहे हैं तो थोड़ा ठीक हो गया। ये सेल, पूरा सेल जो रूम होते थे जिसमें कैदी रहते थे वो काफ़ी छोटे छोटे से रूम है। ये ऊपर टॉप पॉइंट से इसका व्यू। इसके बाद हम लोग सीधा गए थे फिर गुरुद्वारा साहिब, जो कि portblair में ही है, काफ़ी अच्छा गुरुद्वारा है। उसके सामने भी एक पार्क है ये। उसके बाद हम Ross Island के लिए जा रहे थे, तो उससे पहले हमने वाटर एक्टिविटी की थी वहीं पे, बाइक राइड्स वगैरह। उसके बाद हम बोट लेकर सीधा गए थे Ross Island. और ये है इसका एंट्रेंस Ross Island का। और फिर ये टॉप पॉइंट, जब आप सबसे ऊपर पहुंच जाएंगे तो फिर आपको दिखेंगे कुछ खंडर वहाँ पे, जो पुराने टाइम की बिल्डिंग्स हैं। इनकी दीवारें पेड़ों ने जकड़ ली हैं पूरी तरह से। ये सबसे लंबी बिल्डिंग है Ross Island की। और यहाँ पे 700 डियर्स हैं एंड 250 पिकॉक्स। आपको ऐसे ही घूमते हुए मिल जाएंगे, वो tourist के बीच में ऐसे ही घूमते रहते हैं, कुछ नहीं कहते किसी को। आप इन्हें टच भी कर सकते हैं। ये Ross Island आप लोग घूमिए आराम से। मैं जाती हूँ, बाय बाय। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये जो लेफ़्ट साइड में है ये चर्च है उस टाइम पे जो जापानीज़ लोगों ने बनवाई थी।
और Andaman की सबसे पहली जेल भी Ross Island पर ही थी, फिर सेकंड भी कहीं और थी और थर्ड जेल जो थी वो थी cellular jail, जिसको हम काला पानी की जेल बोलते हैं, जिसके ऊपर एक मूवी भी आई है काला पानी।